यह जबलपुर के हनुमान ताल स्थित घोड़ा नक्काश चौराहे का सुबह का दृश्य है, जहां खिलखिलाती हुई धूप और शांत माहौल देखने के लिए मिल रहा है। लेकिन इसके ही ठीक उल्टा तब होता है जब रात आती है और हनुमान ताल का यह घोड़ा नक्काश चौराहा उपद्रवियों और असामाजिक तत्वों का गढ़ बन जाता है। अब ऐसा क्यों बोला जा रहा है, वीडियो में आपको स्पष्ट दिखाते भी हैं। यह वीडियो दीपावली की रात यानी 31 अक्टूबर 2024 का है, जहां एक तरफ जबलपुर कलेक्टर दीपक सक्सेना के द्वारा आदेशित किया गया था कि रात 8 से 10 बजे तक ही बम फोड़े जा सकेंगे, लेकिन यहाँ तो आधी रात के बाद माहौल बनना शुरू हुआ और ठीक दो बजे से तीन बजे तक उपद्रवियों ने हनुमान ताल और कोतवाली थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले इस मिलोनीगंज घोड़ा नक्काश चौराहे पर इतना आतंक मचाया कि बमों को जलाकर लोगों के घरों तक में फेंक दिया। अब रात के ठीक तीन बजे लोगों को उनकी घरों में, बालकनियों में जब बमों की गूंज सुनाई दी तो लोग बाहर आए, लेकिन उससे भी कोई असर पड़ा नहीं क्योंकि उपद्रवी शराब के नशे में मग्न थे। रहवासियों को यह डर था कि उत्पात मचाने वाले इन तत्वों की वजह से उनके घरों में कहीं आग न लग जाए, क्योंकि कई बम ऐसे स्थान पर भी रहवासियों के घरों में फेंके गए जहां पर गैस सिलेंडर रखे हुए थे। गजब की बात तो यह है कि कोतवाली और हनुमान ताल पुलिस की सच्चाई इस घटना ने उजागर कर दी है, जहां रात के 12 बजे के बाद ना तो डायल हंड्रेड की गश्त होती है और ना ही चीता अथवा थाने की पुलिस के द्वारा पेट्रोलिंग की जाती है। इस बात का फ़ायदा यही असामाजिक तत्व उठाते हैं और इस विषय में जब थाना प्रभारी हनुमान ताल से संपर्क करने का प्रयास किया जाता है तो उनके द्वारा फ़ोन नहीं उठाया जाता और उन्हें वीडियो भी भेजे जाते हैं। इस प्रकार फिर कोतवाली पुलिस थाना प्रभारी से भी संपर्क करने का प्रयास किया गया, लेकिन वो थाने में नहीं मिले। अब सवाल यह उठता है कि उपद्रवियों के द्वारा रात के दो एवं तीन बजे हनुमान ताल थाने से मात्र 200 मीटर की दूरी पर और कोतवाली थाने से मात्र 300 मीटर की दूरी पर जब लोगों को रात बिरात परेशान किया जा रहा था, तब क्या जबलपुर की पुलिस सो रही थी? यदि जबलपुर के नए पुलिस अधीक्षक संपत उपाध्याय जबलपुर की थकी हुई पुलिस को वापस नींद से जगा पाते हैं और व्यवस्थाओं को पटरी पर ला पाते हैं तो यह जबलपुर की जनता के लिए सबसे बड़ी उपलब्धि होगी। The look news, jabalpur.